ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको एकादशी का महा उपाय बताने जा रहा हूँ। एकादशी का यह उपाय आपकी पुत्र धन की मनोकामना पूरी करेगा। दोस्तों, पुत्र की चाहत है, धन की चाहत है तो आपको ये उपाय जरूर करने चाहिए। एकादशी के दिन अगर आप ये उपाय करते हैं तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। सबसे पहले स्नान करें। स्नान करने के बाद में सूर्य देव को अर्घ दें। उसके बाद में आपको भगवान शिव का अभिषेक करना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए भगवान शिव का अभिषेक करेंगे। उसके बाद में तीन बेलपत्र या तीन आग के पत्ते भगवान शिव को अर्पण करेंगे और भगवान शिव को आपको भस्मी भी अर्पण करनी है। भगवान के सामने चौमुखी दीपक जलाना है। भगवान के सामने भस्मी अर्पण करते समय आपको इच्छा बोलनी है और भगवान को पांच पुष्प अर्पण करने हैं। पांच पुष्प अर्पण करते समय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करेंगे, शिव चालीसा का पाठ करेंगे। उसके बाद में गौ माता का पूजन करना है। गौ माता की पूजा करते समय आप हाथ जोड़ करके गौ माता से प्रार्थना करेंगे और गुड़ और हरी दुर्वा गौ माता को खिला के आएंगे। उसके बाद में आपको भगवान विष्णु का पूजन करना है। भगवान विष्णु को स्नान कराएं, लड्डू गोपाल जी को स्नान कराएं। स्नान का जो जल है वह आपको साइड में रख देना है। उसके बाद में भगवान को आपको चंदन का टीका लगाना है। चंदन का टीका लगाएं। उसके बाद में भगवान के सामने केले का फल आपको अर्पण कर देना है। फिर आपको क्या करना है, भगवान के सामने दीपक जला करके और एकादशी की कथा का श्रवण करना है। उसके बाद में एकादशी की कथा का जब आप श्रवण श्रवण कर लें तो जो भगवान के स्नान का जल है कुछ तो आप घर में छिड़क देंगे और कुछ जल आपको तुलसी जी के सामने डालना है, तुलसी के पौधे में डालना है। अगर स्नान का जल अपनी इच्छा बोल करके तुलसी के गमले में डाल दिया जाए, एकादशी के दिन तुलसी जी को स्पर्श नहीं करना है। आपको दूर से ही तुलसी जी के सामने प्रार्थना बोलते हुए तुलसी के गमले में वह जल डाल देना है। इससे तुलसी माता प्रसन्न होकर के पुत्र प्राप्ति का, धन प्राप्ति का, यश सम्मान का आशीर्वाद देती है। इस दिन अगर पुत्र की कामना है तो भगवान शिव को आप जब पुष्प अर्पण कर रहे हो तो उस समय ग्यारह गेहूं के दाने, ग्यारह गेहूं के दाने मिक्स करके आपको भगवान शिव जी को अर्पण कर देने, यानी पुष्पों के साथ में ग्यारह गेहूं के दाने शिवलिंग पर आपको अर्पण कर देने हैं। इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। भगवान कृष्ण के सामने जब आप पूजन कर लें, कथा का श्रवण कर लें, जो केले का फल आपने चढ़ाया था वह केले का फल आपको प्रसाद के रूप में खाना भी है। इस दिन फिर शाम के समय भगवान शिव के सामने दीपक जला दें। वो तो सुबह की पूजा थी, फिर शाम को आपको दीपक जरूर जलाना है। शाम के समय भगवान के सामने प्रदोष काल में भगवान शिव के सामने चौमुखी दीपक जला देना है।
यह दीपक मिट्टी का होना चाहिए इस दिन, क्योंकि एकादशी के दिन आटे का दीपक नहीं जलाते। और भगवान कृष्ण के सामने भी आपको दीपक जलाना है और वहीं पर आपको भगवान के सामने बैठ करके मंत्रों का जाप करना है। तो यह उपाय बेहद ही चमत्कारी है। इस उपाय के करने से योग बन जाते हैं पुत्र प्राप्ति के। आप वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें।